Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ घर पर आप किस तरीके से ना तवे पर बहुत ही आसानी से, मतलब बिल्कुल ना मार्केट जैसे जैसे होटल पे मिलती है ना tandoor Ki Roti, जैसे tandoor वाली रोटी होती है, सेम आप बना सकते हो तवे पर। टेस्ट में ना तो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन परसेंट का भी फ़र्क नहीं होगा, बिल्कुल वही मोटी पतली जैसी आप चाहें वो आपकी मर्ज़ी है। और आप देख सकते हो मैं आपको रोटियां दिखा रही हूँ, मैंने तवे पर बनाई है, मैं बैक से भी दिखा रही हूँ, बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होती हैं। और मतलब ये किसको पसंद नहीं होती, सबको पसंद होती है। तो आप इसको जब चाहो तब बना सकते हो और किसी भी सब्ज़ी के साथ ये चलती हैं, कोई भी आप ग्रेवी के साथ, पनीर की सब्ज़ी के साथ, जिसके साथ खाना चाहो आप खा सकते हो। बनाना बहुत आसान है। तो मैं आप लोगों के साथ आज इसी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, बहुत ही आसान है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है, आपके लिए हेल्पफुल रहता है ये, आपको पसंद आती है रेसिपी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया एक बोल, इसमें डालेंगे हम सबसे पहले मैदा। जितनी आप बना रहे हो ना, जितनी क्वांटिटी में, उतनी आपको जो है यहाँ पर मैदा ले लेनी है। अब इसके बाद मैं बीच में इसमें थोड़ी सी जगह कर रही हूँ ताकि बाकी के जो इंग्रेडिएंट है वो मैं इसके अंदर डाल दूँ, ठीक है। तो सबसे पहले इसके अंदर डालेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है नमक, और नमक डालने के बाद इसमें थोड़ा सा आपको ये देख लो, जितना मैं दिखा रही हूँ आपको इतना आपको लेना है बेकिंग सोडा, यानी खाने वाला सोडा। फिर मैंने जितनी मैदा ली थी ना, बिल्कुल आधी, उसकी आधी ना मैंने यहाँ पर लिया दही, थोड़ी बहुत कम भी होगी तो चलेगा। तो दही मैंने ले ली है, खट्टी दही भी आप इसके अंदर डाल सकते हो। उसके बाद मैंने एक चम्मच, एक नहीं दो छोटे चम्मच जो है ऑयल इसके अंदर डाला था। और अब इन चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पूरा, मतलब जो ऑयल, दही, ये सारा कुछ ना एकदम अच्छे से इसको एक सार कर लेंगे ताकि बाद में मतलब डिसाइड कर सके कि इसमें कितना पानी जाना है, ठीक है। तो मैंने कर लिया। अब इसके बाद पानी डालेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा, और इसका ना एकदम सॉफ्ट सा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं, एकदम जैसे मतलब जैसे रोटियों का आटा होता है ना, बिल्कुल वैसा ही हमें इसका जो है इसको गूँथ लेना है, ठीक है। उसके बाद इसको हाथ से मसल करना, अच्छे से इसको सेट कर देंगे और फिर इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको ढक करके रख देंगे जब तक कि इसका खमीर उठता है तब तक के लिए। तो मैंने इसको आधे या पौने घंटे के बाद उठाया और आप देख सकते हो नीचे से खमीर इसका अच्छे से उठ चुका है। इसका मतलब हमारी रोटियां जो है एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होंगी। इसको वापस से जो है हाथ से हम इसको स्मूथ कर लेंगे, ठीक है। स्मूथ होने के बाद में ना मतलब इसको अच्छे से स्मूथ कर लेंगे और इसके ना इसको टुकड़ों में तोड़ देंगे। कितनी रोटी आपकी बनती है, जितनी बड़ी आप बना रहे हो वो आपकी मर्ज़ी है। तो इसके बाद मैं जो है इसको बेलना शुरू करूँगी। तो वन बाय वन हम जो है इसकी रोटियां बेल लेंगे। और इसमें हमारी रोटियां बनी थी यहाँ पर तीन।
मैं आपको पूरी प्रोसेस दिखा रही हूँ, कुछ भी मैंने इसमें से जो है स्किप नहीं किया है ताकि आपको बनाने में आसानी हो। अब जो है हम रोटी को बेलना शुरू करेंगे। आप मैदा की हेल्प ले सकते हो, यहाँ पे मैदा की, आटे की भी ले सकते हो। अब इसको ना अच्छे से बेल लेंगे। आप चाहो ना तो यहीं पे आप इसमें ना कलौंजी डाल सकते हो या तो फिर हरा धनिया, जो आप चाहो ना, हरे धनिया का भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो और कलौंजी भी, जिस तरीके से मैं डाल रही हूँ। इसकी एक साइड में जो है हम कलौंजी डाल देंगे इससे ना, और टेस्ट का तो पता नहीं, टेस्ट का तो मुझे कोई फ़र्क लगता नहीं है, लेकिन ये देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। आप चाहें तो ना भी डालें, ठीक है। फिर एक साइड हमने कलौंजी लगा दी। अब इसको पलट देंगे रोटी को एकदम, और दूसरी साइड में इसके पीछे वाली साइड पे जो है हमें पानी लगा देना है अच्छे से, बिल्कुल कंजूसी मत करना, इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी लगेगा है ना, तभी ये तवे पर चिपकेगी। फिर बस हमने तवे को गर्म किया और उसके ऊपर इसको डाल दिया, आप देख सकते हो। और इस तरीके से ना डलते के साथ ही तवा थोड़ा सा गर्म होना चाहिए, अच्छा गर्म होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इस पर बबल्स बन जाएंगे। फिर एक से दो मिनट इसको ना उसी साइड से जो सिकने देंगे। उसके बाद तवे को इस तरीके से उल्टा कर देंगे और जो है इसको ना हिला, मतलब जल्दी जल्दी से इसको सेक लेंगे। ऐसा नहीं कि एक साइड रोकना मत, वरना जल जाएगी। तो इसको ना हिलाते हुए सेक लेंगे, चारों तरफ इसको चल घुमाते रहेंगे तवे को। इस तरीके से एक अच्छा सा कलर आने तक इसको हम यहाँ पर सेक लेंगे। और अब आप देख सकते हो रोटी हमारी तैयार हो गई है। तवे को आप अच्छे से गर्म करोगे ना, मतलब तेज़ गर्म होना चाहिए, उसके बाद आप रोटी डालेंगे ना तो आपकी रोटी इस पर चिपकेगी नहीं। और अगर तवा ज़रा सा भी ठंडा है ना, जब आपने रोटी इसके ऊपर डाली तो आपकी रोटी इस पर से उतरेगी नहीं, टूट जाएगी बल्कि। तो अब आप देख पा रहे होंगे, अब हमने सही तवे को गर्म करके ना, मतलब तेज़ गर्म करके डाली थी, इसलिए आसानी से उतर गई। अब जो है मैं दूसरी रोटी आपको यहाँ पर बेल कर दिखा रही हूँ और सेम उसको भी तवे के ऊपर जो है दूसरी साइड पानी लगा करके तवे पर डाल देंगे। और उसके ऊपर जब बबल्स बन जाते हैं ना तो एक से दो मिनट इसको हम अच्छे से सिकने देंगे और उसके बाद वापस से तवे को उल्टा करके जो है हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी, मतलब कोई था नहीं पास में, तो मुझे जो है कैमरे को पकड़ के बनानी पड़ रही थी, इस वजह से ये थोड़ा सा हिल गया है, तो उसके लिए सॉरी। बाकी आप देख सकते हो, बाकी मैंने पूरी प्रोसेस आपको इसमें दिखाई है। इसको भी हम दूसरी रोटी को भी हम इसी तरीके से जो है हिला डुला के सेक लेंगे। एक एक जगह पे रोकना नहीं है, वरना उधर से वो जल जाएगी। तो ये होगी हमारी दूसरी रोटी भी तैयार। और ये बहुत आसानी से उतर जाती है। अगर हम तेज़ तवे पे डालेंगे ना तो ये बिल्कुल भी उतरने में नाटक नहीं करेगी, मतलब एकदम उतर जाएगी झट से। और अगर हमारा तवा ठंडा है ना तो रोटी उतरेगी नहीं, गड़बड़ करेगी बहुत ज़्यादा उतरने में। तो इस तरीके से देख सकते हो आप, हमने तीनों रोटियों को तैयार कर लिया है। उसके बाद मैंने, क्योंकि मैंने पापा के लिए बनाई थी, तो मैं इसके ऊपर जो है घी लगा दिया था। मैं तो घी नहीं खाती हूँ, तो मैं इसके ऊपर घी लगा दिया था। और अब आप देख सकते हो इसका फाइनल लुक कितना ज़्यादा, मतलब ये कमाल की लग रही है, मुंह में पानी आ जाती, टेस्टी है। तो आप इस रेसिपी को प्लीज़ ज़रूर ट्राई करना, आपको बेहद पसंद आएगी। और मैंने कोई भी स्टेप जो है इसमें मिस नहीं किया है, पूरी प्रोसेस आपको दिखाई है, तो ज़रूर ट्राई करना। और कैसी बनती है, आपको कैसे लगती है ज़रूर बताना।
और आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।